बचाओ, कोई मेरे पति को बचाओ, इस घर के अंदर से तोते मेरे पति को बाहर निकालो, नहीं तो वो मर जाएगा और मैं विधवा हो जाऊंगी। तोते कुछ करो।
रानू, मैं सोच रहा था कि हम लकड़ियां काट कर अभी से जमा कर लें।
पति जी, अभी से लकड़ियां काटने की क्या जरूरत है, अभी तो पक्षियों के नए घर बनने में काफी समय बाकी है।
रानू सोचो, जब हम घर बनाते हैं तो लकड़ियां साथ के साथ काट कर लाते हैं, जिस वजह से हम कितना थक जाते हैं। अगर हम लकड़ियां पहले काट कर रख लेंगे तो हमें बाद में सिर्फ घर बनाने पड़ेंगे।
हाँ आकाश जी, ये तो आपने अच्छा सोचा है। चलो तो फिर हम पहले ही लकड़ियां काट कर रख लेते हैं। गुड़िया बेटी, तुम अपना ध्यान रखना, हम शाम तक वापस आ जाएंगे।
ये कहकर वो दोनों लकड़ियां काटने के लिए चले जाते हैं। वो दोनों सूखे सूखे पेड़ देखकर लकड़ियां काटते हैं और दोनों अलग-अलग जगहों पर काटते हैं।
छी छी रानू, ये तुम क्या कर रही हो? अरे तुम लकड़ियां काट रही हो। मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम मुझसे शादी कर लो और ऐश की जिंदगी जियो।
तो कालू, मैंने भी तो तुमसे कितनी बार कहा है कि मैं शादीशुदा हूँ, मैं तुमसे शादी नहीं करूँगी। और वैसे भी जो काम मेरे पति कर रहे हैं तो मैं करूँगी, तो इसमें क्या शर्म है, ये तो मेरा कर्तव्य है।
रानू, तो मैं भी तो तुमसे कहता हूँ कि तुम उसे छोड़ना क्यों नहीं चाहती? वो तुम्हें ठीक से दो वक्त का दाना तक भी नहीं देता है, फिर भी तुम उसके साथ रह रही हो। वो कितना गरीब है, तुम मुझसे शादी क्यों नहीं कर लेती हो?
देखो कालू जी, तुम होंगे अपने लिए जमींदार और इस जंगल के लिए, लेकिन मेरे लिए तुम कुछ भी नहीं हो और ना ही तुम मेरे कुछ लगते हो। तो अब जाओ यहाँ से, मेरे लिए तो मेरा पति ही सब कुछ है, हमें अपना काम करने दो।
ठीक है ठीक है, अब मैं जाता हूँ। तुम याद रखना, शादी तो मैं तुमसे कर कर ही रहूंगा और तुम खुद करोगी मुझसे शादी। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, लेकिन तुमसे शादी तो कर कर ही रहूंगा।
ये कहकर वो कालू कौवा वहां से चला जाता है। तब ranochidiya अपने पति के पास आती है और उसे सारी बात बताती है और उससे कहती है,
सुनिए पति जी, मैं तो कहती हूँ कि हमें अब इस जंगल को छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये कालू कौवा बहुत बदमाश है और मुझे इस जंगल में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है।
रानू, तुम चिंता मत करो, ये कालू कौवा कुछ नहीं करेगा। मैं अभी जाकर मुखिया जी से बात करता हूँ।
फिर वो दोनों अपनी लकड़ियां लेकर घर की तरफ जाते हैं और जंगल के मुखिया के पास जाकर उससे बात करते हैं।
तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो आकाश, अगर वो इस जंगल का जमींदार है तो क्या हुआ, मैं भी इस जंगल का मुखिया हूँ, मैं किसी के साथ कुछ भी गलत नहीं होने दूंगा। तुम अभी के अभी अपनी पत्नी के साथ चलो मेरे साथ, मैं सिखाता हूँ उसे सबक।
फिर मुखिया ranochidiya और उसके पति आकाश चिड़े को लेकर कालू कौवे के घर आता है। मुखिया को रानू के साथ देखकर तो कालू कौवा डर जाता है। तब मुखिया कालू कौवे से कहता है,
ये बताओ कालू, क्या ये दोनों कह रहे हैं ये सच है? तुम चिड़िया को छेड़ते हो और उससे शादी करने के लिए कहते हो?
मुखिया जी, ये दोनों ये क्या कह रहे हैं, मैंने तो कुछ भी नहीं किया।
मुखिया जी, ये कालू कौवा झूठ कहता है। बोलो कालू, अब क्यों नहीं कहते हो कि तुम मुझसे शादी करोगे? अब क्यों चुप बैठे हो, बोलो ना।
मुखिया जी, ये चिड़िया झूठ कह रही है, बल्कि मैं इससे शादी नहीं करना चाहता, यही मुझसे शादी करना चाहती है। ये कल मुझसे कह रही थी क्या तुम मुझसे शादी करोगे, लेकिन मैंने तो इसे मना कर दिया। नहीं तो तुम पूछो मेरे नौकर से, ये उस समय मेरे साथ ही था।
हाँ मुखिया जी, ये चिड़िया झूठ कह रही है। तब तो ये कह रही थी कि मैं लकड़ियाँ काट काट कर थक गई हूँ और आकाश जी मुझे दो वक्त का दाना तक नहीं ठीक से दे पा रहे हैं, इसलिए तुम मुझसे शादी कर लो ताकि मैं तुम्हारे साथ रानी बनकर रहूं और ऐश की जिंदगी जीऊं। ये सब कहा था इस चिड़िया ने।
चिड़िया, तुम इतना झूठ बोलती हो, मुझे नहीं पता था। अगर आज ये नौकर नहीं होता और ये सच्चाई नहीं बताता तो मैं कालू को हमेशा गलत समझता, लेकिन अब इसकी सजा तो तुम्हें मिलेगी।
नहीं नहीं मुखिया जी, झूठ तो ये कालू कौवा और इसका नौकर बोल रहा है। आप इन दोनों की बातों का विश्वास मत करो, मैं सच कह रही हूँ।
चिड़िया, कौन झूठ बोल रहा है और कौन सच बोल रहा है ये तो मुझे पता चल गया है। अब तुम दोनों पति पत्नी यहाँ से चले जाओ और दोबारा मेरे पास कभी मत आना, और ऐसी झूठी खबर लेकर तो बिल्कुल भी नहीं। अब निकलो यहाँ से।
मुखिया की ये बात सुनकर चिड़िया और उसका पति दोनों घर आ जाते हैं। तब चिड़िया अपने पति से कहती है,
देखा पति जी, आपने ये कालू कौवा कितना झूठ बोलता है, इसीलिए तो मैं आपसे कहती हूँ कि आप चलो यहाँ से, हम कहीं और जाकर रह लेंगे और अपना किसी तरह गुजारा भी कर लेंगे, कम से कम वहाँ चैन से तो रहेंगे।
नहीं रानू, तुम्हें तो पता है कि बड़ी मुश्किल से तो हमारा यहाँ घर जमा है और ये घर बनाने का काम भी, तो हम ऐसे इस कालू कौवे से डरकर नहीं भाग सकते, बल्कि हम इसका हिम्मत से मुकाबला करेंगे और यहीं रहेंगे। जग्गू, सच में अगर आज तुम नहीं होते तो ये चिड़िया तो मेरा सबके सामने नाम खराब करवा देती और मुखिया जी पूरे जंगल के सामने मुझे सजा सुनाते।
मालिक जी, मैंने सुना है कि वो चिड़िया किसी से भी नहीं डरती।
चिड़िया को मुझसे डरना तो पड़ेगा ही, वो जरूर डरेगी मुझसे। बस तुम देखते जाओ कि मैं क्या क्या करता हूँ।
फिर ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। कालू कौवा अब चिड़िया से कुछ नहीं कहता। तब चिड़िया और उसका पति राहत की सांस लेते हैं।
चलो अच्छा हुआ कि वो कालू कौवा अब मुखिया से डर गया है, इसलिए अब वो हमसे कुछ नहीं कहता।
हाँ आकाश जी, और अच्छा हुआ कि हमें ये जंगल भी नहीं छोड़ना पड़ा, क्योंकि और किसी जंगल में तो हमारे पास कोई काम भी नहीं है।
वो दोनों ऐसे बातें कर ही रहे थे कि तभी उनके दरवाजे पर कोई दस्तक देता है। चिड़िया दरवाजा खोलती है तो एक अनजान कौवा घर के अंदर आता है और वो उनसे कहता है,
मैं बड़ी ही दूर से आया हूँ, मैंने सुना है कि आप दोनों घर बना लेते हो, तो क्या आप मेरा घर बना सकते हो?
हाँ हाँ क्यों नहीं, हम आपका घर बना देंगे। तो बताओ कब से काम शुरू करना है?
मैं तो कहता हूँ कि आप आज ही काम शुरू कर दो ताकि मेरा घर जल्दी बन जाएगा, क्योंकि मेरे पास रहने के लिए दूसरा कोई घर नहीं है।
ठीक है, तो फिर आप हमें जगह बता दो, हम कुछ ही दिनों में आपका घर बनाकर तैयार कर देंगे।
फिर वो पक्षी उन दोनों को जगह बता देता है। फिर वो दोनों पति पत्नी घर बनाने में लग जाते हैं।
हाँ तो क्या वो दोनों घर बनाने के लिए आ गए हैं?
हाँ हाँ, वो दोनों घर बनाने तो आ गए हैं, परंतु कालू दोस्त अब करना क्या है?
हाँ तो करना क्या है, जब वो घर बन जाए तो उसमें आग लगा देना, परंतु वो आकर्षण घर के अंदर ही होना चाहिए और याद रखना चिड़िया घर के बाहर होनी चाहिए।
लेकिन कालू दोस्त, आपका गुस्सा तो उस रानू पर है, तो फिर तुम उसी को क्यों बचाना चाहते हो?
क्योंकि उसे बहुत घमंड है अपने लकड़हारे पति पर, इसीलिए तो मैं उसके पति को मारना चाहता हूँ ताकि वो खुद आकर मुझसे शादी कर ले। मैं उससे शादी करना चाहता हूँ।
फिर वो ऐसा ही करता है। जब चिड़िया लकड़ियाँ लेने घर से बाहर गई हुई थी तो वो घर में आग लगा देता है।
ये आग कैसे लगी? कोई बचाओ, घर के अंदर मेरा पति है, कोई उसे बाहर निकालो।
लेकिन वो आग तो इतनी तेज थी कि कोई भी उस घर के अंदर जाने से डर रहा था। चिड़िया के पति की मौत तो उस घर में ही हो जाती है।
चिड़िया तुम चुप हो जाओ और हिम्मत मत हारो। चिड़िया अब जो होना था वो तो हो गया।
ये कहकर वो तोता वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद चिड़िया की बेटी कहती है,
मम्मा अब हमारा क्या होगा? मम्मा अब हमारे घर का खर्चा कैसे चलेगा? पापा तो अब नहीं रहे।
गुड़िया बेटी तू चिंता मत कर, अब हम इस जंगल में बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। यहाँ के पक्षी बहुत दुष्ट हैं, अब हम यहाँ से कहीं दूसरे जंगल में रहेंगे।
ये कहकर वो चिड़िया वहाँ से चली जाती है और वो दूसरे जंगल जाकर अपना एक नया अंडे का घर बनाकर उसमें खुशी खुशी रहने लगती है।
अरे कालू जी, अब मुझे नहीं लगता है कि जंगल का अब कोई भी पक्षी हमारी दुकान से पकौड़े खाएंगे।
हाँ गोरी कौवी, तुम एकदम ठीक कह रही हो। अब हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, वरना इस तरह से तो हमारा पूरा धंधा ही चौपट हो जाएगा।
अरे कालू जी, क्यों ना हम जंगल के सभी पक्षियों को ये बोलें कि जो भी हमारी दुकान से पकौड़े खाएगा उसे ट्रेन की एक टिकट फ्री मिलेगी।
अरे हाँ गोरी कौवी, ये तो बहुत बढ़िया उपाय है, अब हम ऐसा ही करेंगे।
बस फिर क्या था, रात को कालू कौवा और गोरी कौवी सभी पक्षियों को एक जगह बुलाकर उन्हें ये बात बता देते हैं।
देखो पक्षियों, अब कल से जो भी हमारी दुकान पर पकौड़े खाने आएगा उसे हम एक ट्रेन की टिकट फ्री देंगे। अब कल से जिसे भी ट्रेन की टिकट फ्री चाहिए वो हमारी दुकान पर पकौड़े खाने आ जाना।
फिर उसके बाद जंगल के सभी पक्षी अगले दिन से कालू कौवे और गोरी कौवी के ठेले से पकौड़े खाने लग जाते हैं।
अरे सोनू जी, पता नहीं आज जंगल के सभी पक्षियों को क्या हो गया। आज ना तो कोई पक्षी हमारे ठेले से चाय पीने आया है और ना ही कोई भी पानी पूरी खाने के लिए आया है।
अरे ranochidiya, मुझे खुद ही नहीं पता है कि आखिर ये क्या चल रहा है। हम एक काम करते हैं, हम खुद ही वहां चलकर उनसे पूछ लेते हैं।
बस फिर ये सोचकर ranochidiya और सोनू चिड़िया कालू कौवे की दुकान पर आ जाते हैं।
अरे ranochidiya और सोनू चिड़िया, क्या हो गया? क्या आज तुम दोनों भी यहाँ पर ट्रेन की फ्री टिकट लेने आए हो?
अरे तोते, ये तुम क्या बोल रहे हो? मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
अरे ranochidiya, क्या तुम्हें नहीं पता है, अब जो भी पक्षी रोज सुबह कालू कौवे की दुकान से पकौड़े खाता है, कालू कौवा उसे रोजाना ट्रेन की एक टिकट फ्री देता है।
अरे कालू कौवे, ये क्या? ये तो तुम बहुत गलत कर रहे हो। ऐसे तो कोई भी पक्षी हमारे ठेले पर पानी पूरी खाने नहीं आएगा।
अरे ranochidiya, तो फिर तुमने भी तो यही किया था। तुमने भी तो अपने ठेले पर पानी पूरी इसीलिए बेचना शुरू की थी ताकि कोई भी पक्षी हमारे ठेले पर पकौड़े खाने ना आ पाए।
अरे नहीं नहीं कालू कौवे, हमने ऐसा बिल्कुल नहीं किया था। हम तो बस अपना कारोबार आगे बढ़ाना चाह रहे थे। और वैसे भी ऐसे फ्री टिकट देने से तो तुम्हारा भी बहुत नुकसान होगा और हमारा भी काम नहीं चल पाएगा। ऐसे तो दोनों का ही नुकसान हो रहा है।
हाँ तो तुम्हारी पानी पूरी की वजह से जंगल का कोई भी पक्षी हमारे पकौड़े भी तो नहीं खा रहा था, इससे हमारा भी तो नुकसान हो रहा था। गोरी बहन, अगर ऐसा है तो मैं अब से पानी पूरी बनाया करूंगी और ये कालू कौवा ट्रेन के अंदर जाकर वो पानी पूरी बेचा करेगा। इससे हम दोनों का ही कारोबार अच्छे से चलता रहेगा। अरे हाँ रानू बहन, तुम्हारा बहुत अच्छा आइडिया है, तुम लोग ऐसा ही करो, इससे तुम्हारा ही फायदा होगा। तुम अपनी पानी पूरी के काम को और भी ज्यादा आगे बढ़ा लेना ताकि तुम दोनों बराबर के हिस्सेदार हो सको उसमें।
अच्छा तो ठीक है ranochidiya, अब से हम दोनों का जो भी मुनाफा होगा पानी पूरी में से हम दोनों उसे आधा आधा बांट लिया करेंगे।
बस फिर क्या था, फिर अगले दिन से कालू कौवा ranochidiya की बनाई हुई पानी पूरी ट्रेन में पक्षियों को बेचने लगता है। इसी तरह उन दोनों का कारोबार अच्छे से चलने लगता है। एक खूबसूरत से जंगल में कई प्रकार के पक्षी रहते हैं। वो सभी पक्षी अपना अपना काम करते हैं। उसी जंगल में ranochidiya अपने पति सोनू चिड़ा के साथ रहती है। ranochidiya और उसके पति सोनू चिड़ा की रेलवे स्टेशन पर चाय की दुकान थी। ranochidiya और सोनू चिड़ा वहीं रेलवे स्टेशन पर ही मुसाफिरों को अपनी चाय पिलाते थे। ranochidiya के बगल में ही कालू कौवा अपनी पत्नी गोरी कौवी के साथ रहता था। वो दोनों भी ranochidiya के बगल में ही रेलवे स्टेशन पर पकौड़े बेचा करते थे। एक दिन कालू कौवे की पत्नी गोरी कौवी पकौड़े बेचते समय अपने पति कालू कौवे से कहती है,
कालू जी, रेलवे स्टेशन पर पकौड़े का ठेला लगाने से हमारा काम कितना अच्छा चल रहा है।
हाँ गोरी, तुम एकदम ठीक कह रही हो। जो भी पक्षी ट्रेन से उतरकर ranochidiya की चाय पीता है वो पक्षी हमारे पकौड़े भी जरूर खाता है।
हाँ कालू जी, अगर ranochidiya की चाय की दुकान हमारे बगल में नहीं होती तो हमारा काम इतना अच्छा नहीं चल रहा होता। फिर ऐसे ही एक दिन वो ranochidiya अपना काम खत्म करके अपने घर आ जाती है। तब उसका पति सोनू चिड़ा उससे कहता है, अरे ranochidiya, आज मुझे बहुत ज्यादा भूख लग रही है। वैसे तुम मुझे ये बताओ कि आज तुम खाने में क्या बना रही हो? कुछ अच्छा ही बनाना क्योंकि आज ज्यादा भूख लग रही है।
वैसे सोनू जी, आज आपको क्या खाना है? आप मुझे बता दो, मैं वही बना दूंगी जो आपको अच्छा लगेगा।
अरे वाह वाह ranochidiya, बढ़िया तो सब कुछ होता है, लेकिन मैं क्या बताऊं अपनी तरफ से। तुम एक काम करो, तुम खुद ही अपनी पसंद की कोई बढ़िया सी दो तीन पकवान बना दो।
अरे लेकिन सोनू जी, मैं अपनी तरफ से क्या अच्छा सा बना दूं? अभी तो तुम कह रहे थे कि तुम्हें कुछ अच्छा सा खाना है, तो तुम ही बताओ ना कि तुम्हें क्या खाना है।
अच्छा तो ठीक है ranochidiya, मैं ही बता देता हूँ। तुम एक काम करो, अपने हाथों की मेरे लिए पानी पूरी बना दो। तुम पानी पूरी बहुत ही अच्छी बनाती हो, और वैसे भी तुम्हारे हाथ की पानी पूरी खाए बिना तो ना जाने कितने दिन हो गए होंगे, क्योंकि तुम पानी पूरी बहुत ही टेस्टी बनाती हो।
अच्छा तो ठीक है सोनू जी, बस थोड़ा समय लगेगा, मैं अभी तुम्हारे लिए पानी पूरी बनाकर ले आती हूँ।
बस फिर क्या था, ranochidiya कुछ ही देर में अपने हाथों से पानी पूरी बनाकर ले आती है। ranochidiya, मैं तो सोच रहा था कि हम दोनों अपने कारोबार को और भी आगे बढ़ाएं, ताकि हम दोनों और भी ज्यादा तरक्की कर सकें।
अरे पर सोनू जी, आप कहना क्या चाहते हो, मैं समझी नहीं। अभी भी तो हमारा कारोबार अच्छा ही चल रहा है।
अरे ranochidiya, मैं सोच रहा था कि तुम देखो ना पानी पूरी कितनी स्वादिष्ट बनाती हो, तो क्यों ना हम अपनी चाय के साथ पानी पूरी भी बेचें, तो हमारी और भी ज्यादा कमाई होगी।
अरे हाँ सोनू जी, तुम्हारा आइडिया तो बहुत अच्छा है, और वैसे भी मुझे तो पता है कि जंगल के सभी पक्षियों को मेरे हाथ की पानी पूरी बहुत पसंद है।
बस फिर क्या था, अगले दिन से ranochidiya और सोनू चिड़ा अपने ठेले पर चाय के साथ पानी पूरी भी बेचने लगते हैं। वहीं दूसरी तरफ जब कालू कौवा ये सब देखता है तो वो अपनी पत्नी गोरी कौवी से कहता है,
अरे गोरी कौवी, ये क्या, ये ranochidiya अपनी दुकान पर पानी पूरी कब से बेचने लग गई है?
अरे नहीं नहीं कालू जी, मुझे नहीं पता कि ranochidiya ने ऐसा कब से करना शुरू कर दिया है। चलो हम उसके पास जाकर उससे खुद ही पूछ लेते हैं। ये कहकर कालू कौवा और गोरी कौवी ranochidiya की और सोनू की पानी पूरी की ठेले के पास आ जाते हैं।
अरे अरे क्या हुआ कालू कौवी और गोरी कौवी, आप दोनों मेरी दुकान पर क्यों आए हो?
अरे नहीं नहीं ranochidiya, हम कोई खास काम से तो नहीं आए थे, बस हम तो ये पूछने आए थे कि तुमने अपनी चाय के ठेले पर ये पानी पूरी कब से बेचना शुरू कर दी है?
अरे कालू भैया, बस आज से ही हमने अपने ठेले पर पानी पूरी बेचना भी शुरू कर दिया है और हम तो तुम्हें भी कहते हैं कि तुम भी अपने कारोबार को आगे बढ़ाओ।
अरे ranochidiya, तुम तो रहने ही दो, हमने तुमसे कम मशवरा मांगा है जो तुम हमें मशवरा दे रही हो। फिर वो दोनों वहाँ बैठे होते हैं कि तभी थोड़ी ही देर में ranochidiya के ठेले पर कुछ मुसाफिर पक्षी भी आ जाते हैं।
अरे वाह वाह रानू बहन, तुमने तो बहुत अच्छा किया है जो तुमने पानी पूरी भी बेचना शुरू कर दी है।
अरे लाओ भाई ranochidiya, जरा हमें भी तो अपने हाथों की पानी पूरी खिलाओ। अरे पर पक्षियों, तुम सब तो ट्रेन से उतरने के बाद मेरे पास पकौड़े खाने आते थे ना, तो अब तुम ये पानी पूरी क्यों खा रहे हो?
अरे पर कालू भैया, जब हमें पानी पूरी से इतनी अच्छी खुशबू आ रही है तो हम तो पानी पूरी ही खाएंगे। वो हमारी मर्जी, हम चाहे पकौड़े खाएं या पानी पूरी, इससे आपको क्या लेना देना।
बस फिर ये सुनकर तो कालू कौवा और गोरी कौवी को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो दोनों अपने ठेले पर वापस आ जाते हैं। तब गोरी कौवी कहती है, अरे कालू जी, अब मुझे नहीं लगता है कि जंगल का अब कोई भी पक्षी हमारी दुकान से पकौड़े खाएंगे।
हाँ गोरी कौवी, तुम एकदम ठीक कह रही हो। अब हमें कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा, वरना इस तरह से तो हमारा पूरा धंधा ही चौपट हो जाएगा।
अरे कालू जी, क्यों ना हम जंगल के सभी पक्षियों को ये बोलें कि जो भी हमारी दुकान से पकौड़े खाएगा उसे ट्रेन की एक टिकट फ्री मिलेगी।
अरे हाँ गोरी कौवी, ये तो बहुत बढ़िया उपाय है, अब हम ऐसा ही करेंगे।
बस फिर क्या था, रात को कालू कौवा और गोरी कौवी सभी पक्षियों को एक जगह बुलाकर उन्हें ये बात बता देते हैं।
देखो पक्षियों, अब कल से जो भी हमारी दुकान पर पकौड़े खाने आएगा उसे हम एक ट्रेन की टिकट फ्री देंगे। अब कल से जिसे भी ट्रेन की टिकट फ्री चाहिए वो हमारी दुकान पर पकौड़े खाने आ जाना।
फिर उसके बाद जंगल के सभी पक्षी अगले दिन से कालू कौवे और गोरी कौवी के ठेले से पकौड़े खाने लग जाते हैं।
अरे सोनू जी, पता नहीं आज जंगल के सभी पक्षियों को क्या हो गया। आज ना तो कोई पक्षी हमारे ठेले से चाय पीने आया है और ना ही कोई भी पानी पूरी खाने के लिए आया है।
अरे ranochidiya, मुझे खुद ही नहीं पता है कि आखिर ये क्या चल रहा है। हम एक काम करते हैं, हम खुद ही वहाँ चलकर उनसे पूछ लेते हैं।
बस फिर ये सोचकर ranochidiya और सोनू चिड़िया कालू कौवे की दुकान पर आ जाते हैं।
अरे ranochidiya और सोनू चिड़िया, क्या हो गया? क्या आज तुम दोनों भी यहाँ पर ट्रेन की फ्री टिकट लेने आए हो?
अरे तोते, ये तुम क्या बोल रहे हो? मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
अरे ranochidiya, क्या तुम्हें नहीं पता है, अब जो भी पक्षी रोज सुबह कालू कौवे की दुकान से पकौड़े खाता है, कालू कौवा उसे रोजाना ट्रेन की एक टिकट फ्री देता है।
अरे कालू कौवे, ये क्या? ये तो तुम बहुत गलत कर रहे हो। ऐसे तो कोई भी पक्षी हमारे ठेले पर पानी पूरी खाने नहीं आएगा।
अरे ranochidiya, तो फिर तुमने भी तो यही किया था। तुमने भी तो अपने ठेले पर पानी पूरी इसीलिए बेचना शुरू की थी ताकि कोई भी पक्षी हमारे ठेले पर पकौड़े खाने ना आ पाए।
अरे नहीं नहीं कालू कौवे, हमने ऐसा बिल्कुल नहीं किया था। हम तो बस अपना कारोबार आगे बढ़ाना चाह रहे थे। और वैसे भी ऐसे फ्री टिकट देने से तो तुम्हारा भी बहुत नुकसान होगा और हमारा भी काम नहीं चल पाएगा। ऐसे तो दोनों का ही नुकसान हो रहा है।
हाँ तो तुम्हारी पानी पूरी की वजह से जंगल का कोई भी पक्षी हमारे पकौड़े भी तो नहीं खा रहा था, इससे हमारा भी तो नुकसान हो रहा था।
गोरी बहन, अगर ऐसा है तो मैं अब से पानी पूरी बनाया करूंगी और ये कालू कौवा ट्रेन के अंदर जाकर वो पानी पूरी बेचा करेगा। इससे हम दोनों का ही कारोबार अच्छे से चलता रहेगा। अरे हाँ रानू बहन, तुम्हारा बहुत अच्छा आइडिया है। तुम लोग ऐसा ही करो, इससे तुम्हारा ही फायदा होगा। तुम अपनी पानी पूरी के काम को और भी ज्यादा आगे बढ़ा लेना ताकि तुम दोनों बराबर के हिस्सेदार हो सको उसमें।
अच्छा तो ठीक है ranochidiya, अब से हम दोनों का जो भी मुनाफा होगा पानी पूरी में से हम दोनों उसे आधा आधा बांट लिया करेंगे।
बस फिर क्या था, फिर अगले दिन से कालू कौवा ranochidiya की बनाई हुई पानी पूरी ट्रेन में पक्षियों को बेचने लगता है। इसी तरह उन दोनों का कारोबार अच्छे से चलने लगता है।
दोस्तों, ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें किसी के साथ बुरा नहीं करना चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल ये है कि चिड़िया के पति की मौत कैसे हुई थी? अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ दोस्तों, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।